आज हम देखेंगे Triller App Par Video Kaise Banaye. जी हाँ दोस्तों, triller video kaise banaye आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिएगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं अपना वीडियो। दोस्तों वीडियो बनाने के लिए सबसे पहले आपको ऐप ओपन करना है। आप जैसे ही ऐप ओपन करेंगे तो आप कुछ इस टाइप के होम पेज पे आ जाएंगे। तो यहाँ पे आने के बाद अगर अभी तक आपने लॉगिन नहीं किया है तो आपको राइट हैंड कॉर्नर में नीचे प्रोफाइल का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। यहाँ पे आपको प्रोफाइल के आइकन में जाना है। प्रोफाइल के आइकन में जाने के बाद वहाँ पे आप लॉगिन कर लीजिए। आपको लॉगिन करने के लिए बहुत सारे प्लेटफॉर्म मिल जाएंगे, तो आप अपनी मेल आईडी से लॉगिन कर सकते हैं, फोन से लॉगिन कर सकते हैं और डिफरेंट सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से भी इसमें लॉगिन कर सकते हैं। लॉगिन करने के बाद आपको नीचे सेंटर में पिंक कलर के सर्कल में प्लस का आइकन दिखाई दे रहा है, आप उस पर क्लिक करिए। तो यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कि आपको दो ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं। एक है आपका म्यूजिक वीडियो का ऑप्शन, एक है सोशल वीडियो का ऑप्शन। तो यहाँ पे हम दोनों ऑप्शन एक एक बार यूज़ करके देखते हैं। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं सोशल वाले ऑप्शन में आपको क्या चीज़ें मिलने वाली हैं। तो यहाँ पे आप जैसे ही सोशल वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कि आपका जो कैमरा है वो ऑन हो जाएगा, सेल्फी मोड में ऑन हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको लेफ्ट हैंड कॉर्नर में सबसे नीचे गैलरी का भी ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो वहाँ से भी आप वीडियो जो है वो इंपोर्ट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे अभी अगर आपको वीडियो बनाना है तो सबसे ऊपर आपको कैमरा स्विच करने का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो वहाँ से आप बैक कैमरा भी ऑन कर सकते हैं, फ्रंट कैमरा भी ऑन कर सकते हैं। उसके नीचे आपको फिल्टर्स दिखाई दे रहे हैं, तो वहाँ पर आप फिल्टर पर क्लिक करिए। तो यहाँ पे आप जैसे ही फिल्टर्स पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे अब आपको बहुत सारे फिल्टर दिखाई दे जाएंगे। तो यहाँ पे आप अलग-अलग फिल्टर अप्लाई करके देख लीजिए। तो यहाँ पे जिस भी फिल्टर को आपको चूज़ करना है तो कोई भी आप यहाँ पे एक फिल्टर चूज़ कर लीजिए। तो यहाँ पे अभी मैं एक फिल्टर कोई भी एक चूज़ कर लेता हूँ। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं मैंने एक फिल्टर चूज़ कर लिया। फिल्टर चूज़ करने के बाद आपको सेंटर पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे आप जैसे ही सेंटर पे क्लिक करेंगे तो आप देख रहे हैं आपका जो इफेक्ट है वो लग चुका है। इफेक्ट लगने के बाद अब यहाँ पे बारी है हमें वीडियो रिकॉर्ड करने की। तो यहाँ पे आपको स्टार का आइकन दिखाई दे रहा है, उसके अंदर वीडियो रिकॉर्डिंग का ऑप्शन है, तो आप स्टार के आइकन पे क्लिक करिए। तो यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप देख रहे हैं आपका टाइमर ऑन हो गया और यहाँ पे अब आपका जो वीडियो है वो रिकॉर्ड होना स्टार्ट हो गया है। नीचे आपको जूम का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो आप यहाँ पे जूम इन जूम आउट भी कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो को जूम इन जूम आउट करना है तो यहाँ पे आप वीडियो को जूम इन जूम आउट कर लीजिए। उसके बाद जब आपका वीडियो रिकॉर्ड हो जाए तो आपको फिर से जो आपको सर्कल दिखाई दे रहा है आप उस पर क्लिक करिए। तो यहाँ पे अब आप देखेंगे आपका जो वीडियो है वो रिकॉर्ड हो चुका है। वीडियो रिकॉर्ड हो चुका है। अब आपको ऊपर राइट हैंड कॉर्नर में शफल का एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है, आप इस पर क्लिक करिए। यहाँ पे आप देख रहे हैं आपका वीडियो जो है वो प्रोसेस हो रहा है। वीडियो अब हमारा प्रोसेस हो चुका है। वीडियो प्रोसेस होने के बाद यहाँ पे आपको, यहाँ पे अगर आपको वीडियो को एडिट करना है तो आपको ऑप्शन जो दिखाई दे रहे हैं तो आप यहाँ पे नीचे देख रहे हैं, आप यहाँ पे अपने वीडियो की लेंथ को इंक्रीज और डिक्रीज कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप अपने वीडियो की लेंथ इंक्रीज डिक्रीज कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पे आपको एडिट वीडियो का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, आप उस पर क्लिक करिए। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं आपको नीचे और भी ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं। तो यहाँ, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं आपको नीचे सेटिंग का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, जो आपको वीडियो की एडिट सेटिंग जो है उसका ऑप्शन है, आप उसको क्लिक करिए। तो यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप देख रहे हैं यहाँ पे अब आपको ऊपर बहुत सारे ऑप्शन मिल जा रहे हैं। तो यहाँ पे आपको स्माइली लगाना है तो स्माइली लगा सकते हैं। आप देख रहे हैं यहाँ पे स्माइली पे क्लिक करिए। इसके बाद अगर आपको कुछ यहाँ पे कलर रिलेटेड सेटिंग करनी तो आप देख रहे हैं यहाँ पे आप कलर रिलेटेड सेटिंग कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे फिर आपको टेक्स्ट अगर ऐड करना है तो टेक्स्ट का ऑप्शन मिल जा रहा है, यहाँ पे टी लिखा हुआ है। उसके नीचे फिर आपको एक और आइकन दिखाई दे रहा है, आप उस पर क्लिक करिए। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं आपको और भी अगर कलर रिलेटेड सेटिंग करनी तो वो भी यहाँ पे आप कर सकते हैं। इसके बाद आपकी जब पूरी एडिटिंग कंप्लीट हो जाए तो आपको डन पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे आप अगर अभी भी अगर नीचे कोई भी इफेक्ट को अगर आप चेंज करना चाह रहे हैं तो आपको नीचे बहुत सारे ऑप्शन मिल जा रहे हैं। फिल्टर जो हम पहले अप्लाई कर चुके हैं वही फिल्टर आपको नीचे दिखाई दे रहे हैं। तो यहाँ पे अभी अभी भी अगर आपको चेंजेस करने तो आप यहाँ पे कर सकते हैं। ऊपर फिर आपको डन का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, आप इस पर क्लिक करिए। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं आपने जो भी एडिटिंग करी है वो आपकी कंप्लीट हो चुकी है। जब आपकी पूरी एडिटिंग कंप्लीट हो जाए तो आपको ऊपर फिनिश पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे आप जैसे ही फिनिश पे क्लिक करेंगे तो अब आप देख रहे हैं आपको यहाँ पे अगर इस इस ऐप पे अपने वीडियो को पोस्ट करना है तो यहाँ पे आप वीडियो का डिस्क्रिप्शन दे दीजिए। नीचे आपको चूज कैटेगरी का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, आप उस पर क्लिक करिए। तो आपने इस वीडियो को किस कैटेगरी में रिकॉर्ड किया है, जैसे कि लाइफस्टाइल है या डांस रिलेटेड वीडियो है, गेमिंग रिलेटेड है, वो सारी चीज़ें आप यहाँ पे चूज कर लीजिए। तो यहाँ पे चूज करने के बाद फिर आपको अगर वीडियो को प्राइवेट करना है तो प्राइवेट कर सकते हैं। नीचे लोकेशन ऐड करना है, लोकेशन ऐड करने के बाद ऊपर पोस्ट एंड सेव पे क्लिक कर दी तो कर दीजिए। तो यहाँ पे आप जैसे ही पोस्ट एंड सेव पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका वीडियो जो है वो पोस्ट हो जाएगा और सेव भी हो जाएगा। अब हम दोस्तों यहाँ पे दूसरा ऑप्शन जो हमने देखा था वीडियो बनाने का वो देख लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे दूसरे ऑप्शन में फिर से हम वहीं पे पहुंच जाएंगे। बस यहाँ पे आपको एक एक्स्ट्रा चीज़ ये मिलने वाली है कि यहाँ पे आप म्यूजिक भी ऐड कर सकते हैं पहले से ही, इसीलिए इसका नाम भी है म्यूजिक वीडियो। तो यहाँ पे आप म्यूजिक वीडियो पे क्लिक करिए। तो दोस्तों यहाँ पे जैसे ही आप क्लिक करके आएंगे तो यहाँ पे अगर आपके डिवाइस में पहले से ही कोई म्यूजिक है तो उसके साथ भी आप यहाँ पे वीडियो बना सकते हैं, या तो आपको यहाँ पे नीचे म्यूजिक के बहुत सारे ऑप्शन मिल जा रहे हैं। तो किसी भी एक म्यूजिक को चूज कर लीजिए। तो यहाँ पे मैं किसी भी एक म्यूजिक को चूज कर लेता हूँ। तो जैसे ही यहाँ पे मैं म्यूजिक चूज करूंगा, अब आप देख रहे हैं यहाँ पे हमारा जो म्यूजिक है वो आ चुका है। यहाँ पे आपको नीचे एडिट पेंसिल का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो यहाँ पे आप क्लिक करिए। तो यहाँ पे आपको अपनी जो म्यूजिक है वीडियो की उसको कितने देर का रखना है, तो यहाँ पे आप उसका टाइमर सेट कर सकते हैं जितनी देर के लिए आपको म्यूजिक रखना है। डन पे क्लिक करिए। उसके बाद आप ऊपर फिल्म पे क्लिक करिए। तो यहाँ पे आप जैसे ही फिल्म पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कि यहाँ पे जो हमने पहले जो हमने एडिटिंग करी थी सारी वैसी ही एडिटिंग है, हम उसी इंटरफेस पे आ गए हैं दोबारा। यहाँ पे आपका एक ऑप्शन बढ़ जाता है फिल्टर्स के नीचे। यहाँ पे अगर आपको स्लो मोशन करना है, फास्ट मोशन करना है तो उसका यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाता है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं आपको स्लो मोशन या फास्ट मोशन करने के लिए आपको नॉर्मल एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है, आप उस पर क्लिक करिए। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं वो स्लो हो गया है, फिर से आप क्लिक करेंगे तो आप फास्ट हो गया है। तो यहाँ पे अगर आपको वीडियो को फास्ट करना है तो आप फास्ट कर लीजिए, नॉर्मल करना है नॉर्मल कर लीजिए, स्लो करना है तो स्लो कर लीजिए। यहाँ पे मैं आपको बता दूं आपने म्यूजिक पहले ही ऐड कर ली है, तो आपको नॉर्मली जैसे हमने पहले वीडियो बनाया था सेम वैसे ही यहाँ पे आपको वीडियो बनाना है। मैं आप तो मैं यहाँ पर यहाँ पे आपको नॉर्मली विदाउट एडिटिंग, क्योंकि हमने एडिटिंग पहले ही देख चुकी है, आपको वीडियो शूट करके दिखा दे रहा हूँ। तो यहाँ पे आप क्लिक करिए। तो यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपका टाइमर ऑन हो जाएगा। टाइमर ऑन होने के बाद यहाँ पे आप देख रहे हैं आपका ऊपर वीडियो जो है वो रिकॉर्ड होने लगा है। इसके बाद जब भी आपका यहाँ पे वीडियो रिकॉर्ड हो जाए, आप देख रहे हैं आपका टाइमर चल रहा है, तो यहाँ पे आपका टाइमर जो है वो डिक्रीज होता जा रहा है, मतलब कि हमने पहले ही क्योंकि 15 सेकंड की यहाँ पे म्यूजिक चूज करी थी तो उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पे टाइमर चल रहा है। तो हमने जो अपना वीडियो बनाया है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे जो हमने म्यूजिक सेट किया था उसके अकॉर्डिंग उतने लेंथ का हमारा वीडियो जो है वो यहाँ पे बन चुका है। तो जिस भी लेंथ का आप म्यूजिक चूज करेंगे उतने ही लेंथ का यहाँ पे आपको म्यूजिक बनाने का ऑप्शन मिलेगा। तो यहाँ पे जब आपकी सारी एडिटिंग कंप्लीट हो जाए तो आपको ऊपर शफल पे क्लिक करना है, क्योंकि हमने वीडियो रिकॉर्ड कर चुके हैं जैसा कि हमने पहले देख चुके हैं। तो आपको ऊपर शफल पे क्लिक करना है। तो अब आप देख रहे हैं यहाँ पे आप जैसे ही शफल पे क्लिक करेंगे तो फिर से आपको एडिटिंग का ऑप्शन आ चुका है। यहाँ पे आप दोस्तों देख रहे हैं यहाँ पे आपको एडिट वीडियो का फिर से ऑप्शन आ गया है। तो जो हमने सारी एडिटिंग पहले कर चुकी है वैसे ही सेम एडिटिंग है। आप फिर से फिनिश पे ऊपर क्लिक करिए। तो यहाँ पे अब आप देख रहे हैं जो हमने वीडियो यहाँ रिकॉर्ड किया है वो विथ म्यूजिक रिकॉर्ड किया है, बाकी सारी प्रोसेस जो है वो वैसे ही सेम रहेगी। तो दोस्तों आपने देखा हमने कैसे ट्रेलर वीडियोस रिकॉर्ड करे। वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट करिए, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा। Thank you.